गुड मॉर्निंग चेल्डरंस माप का नियु फुजिकल टीचर सुनील कुमार तो टूडेज डेट इजे टूटी नाइन अप्रेल टूटाजन टूटी थ्री तो आप काफी गेमों के बारे में जानते होंगे जिसमें से आप कुछ गेम खेलते होंगे जैसे रैसलिंग है वोली वॉल है रनिंग है तो इस तरह से कबड़ी भी एक गेम है जो आज का हमारा टॉपिक रहेगा तो आज हम कबड़ी के बारे में जानेंगे जैसे कि उसकी ग्राउंड की लेंद कितनी होती कितने उसमें प्लेयर होते हैं तो उसके बारे में हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम उसके ग्राउंड के बारे में जानते हैं तो इसकी ग्राउंड की लंबाई 12.5 meter होती है और इसकी चोड़ाई 10 meter होती है ये boys के लिए होती है और same अगर हम girls के लिए करें तो उसकी लंबाई 11 meter और चोड़ाई 8 meter और इसको हम दो बागों में divide करते हैं तो जो इसकी middle line होती है इससे जो दोनों तरफ किसी भी साइड लगा लो अगर जो पहली line शुरू होती है उसको हम block line बोलते हैं तो middle line से block line की दूरी 3.75 meter होती है ये boys के लिए होती है और girls के लिए इसकी दूरी 3 meter होती है और block line से जो आगे एक line होती है जिसको हम block line बोलते है उसकी दूरी 1 meter होती है ये boys और girls दोनों के लिए सेम होती है और block line से last make line होती है जिसको उन्टीम लाइन बोलते हैं उसकी दूरी 1.5 meter होती है ये भी boys और girls दोनों के लिए सेम होती है यही सेम प्रोसीजर इस साइड बे होता है दोनों ग्राउंड में सेम होता है तो इसके अंदर बच्चो इसके अंदर 12 प्लेयर होते हैं जिसमें से 7 प्लेयर प्रजेंट होते हैं और 5 प्लेयर एक्स्ट्रा होते हैं बाइचांस अगर कोई प्लेयर जो प्रजेंट खेल रहा है अगर वो इंजड हो जाता है तो जो एक्ट्रा प्लेयर उन में से वो उसकी जगह ले सकता है और हम चाहें अगर इंजड नहीं है और किसी प्लेयर को हम चेंज करना चाहते हैं तो इन प्लेयर में से हम उसको चेंज भी कर सकते हैं और इसके अंदर रेफरी एक होता है अमपाइर दो उत्ते हैं लाइन मैं दो उत्ते हैं और स्कोरर एक टाइम होता है और गर्स के लिए 15-15 मिंट के बीच में टाइम रेष्ट होता है वह पांच मिंट सेम होता है तो इसके साथ अगर आप इसमें कुछ अब खुद से आड़ करना चाहते हैं तो वह भी करके ला सकते हैं